Hello friends, welcome back to my channel. बड़े दिनों के बाद आज वीडियो आ रहा है। मेरा नाम Nigamananda Sahoo. जैसे कि आज हम बात करने वाले हैं एसबीआई का एनएफओ के बारे में, SBI Nifty 50 equal weight index fund. So basically आपको पता है इंडेक्स फंड में बहुत कम एक्सपेंस रेशियो लगता है और ये रेप्लिकेट करता है जो रिटर्न इंडेक्स देता है उसको ये रेप्लिकेट करता है। So why Nifty 50 equal weight index fund? Nifty 50 तो ऑलरेडी है एक इंडेक्स, तो इसमें क्यों इन्वेस्टमेंट करना चाहिए? तो बेसिकली इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इसमें क्यों इन्वेस्टमेंट करें, निफ्टी 50 के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से क्या इससे इसमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है और डिटेल में चर्चा करेंगे। सो, ये nfo जो है 16 जन को ओपन हुआ है और ये 29 जनवरी तक ओपन रहेगा। सो बेसिकली क्या open ended equity open ended scheme रहेगा। ओके, सो मेजर जो डिफरेंस होता है ये दोनों इंडेक्स में, जैसे निफ्टी 50 की बात करें और निफ्टी 50 इक्वल वेट की बात करें तो इसमें मेजर डिफरेंस होता है वो कंसंट्रेशन रिस्क होता है। यानी निफ्टी 50 में कंसंट्रेशन ज़्यादा है कुछ पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर, कुछ पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर। जैसे हम बात करें निफ्टी 50 के अंदर जो है एचडीएफसी बैंक में सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया है, जो कि लगभग 13.51, उसके बाद आता है रिलायंस, उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक, इनमें ज़्यादा कंसंट्रेशन रहता है, जबकि इक्वल वेट में 2-2 परसेंट का आसपास रहता है। तो अगर हम देखें सबसे कम जो है नीचे की तरफ अगर देखें जो टा T C S Tata कंज्यूमर प्रोडक्ट हो गया या तो एस बी आई लाइफ हो गया, जो उसमें कंट्रीब्यूशन रहता है निफ्टी में लगभग 1% से भी कम, यानी 0.6869 ऐसे कंट्रीब्यूशन रहता है, लेकिन इक्वल वेट में एवरेज जो है 2% का आसपास रहता है। तो इसीलिए कंसंट्रेशन रिस्क इसमें ज़्यादा रहता है निफ्टी के अंदर, जबकि इसमें नहीं रहता है। अगर सेक्टर डाइवर्सिफिकेशन की बात करें, हम देखें अगर निफ्टी की बात करें, निफ्टी 50 में सबसे ज़्यादा जो है सेक्टर का जो एलोकेशन है 3-4 सेक्टर में ज़्यादा हुआ है। एक तो फाइनेंशियल सेक्टर हो गया, उसके अलावा ऑटोमोबाइल हो गया, उसके बाद IT हो गया। ये मेजर तीन जो सेक्टर इसमें ज़्यादा कंसंट्रेशन है। निफ्टी 50 में फाइनेंशियल सेक्टर 35% एलोकेशन है, जबकि निफ्टी 50 इक्वल वेट में 19.9% है। इसी तरह आप अगर देखें IT में 13.6% निफ्टी के अंदर है, जबकि 11.8 है आपका निफ्टी 50 निफ्टी 50 इक्वल वेट के अंदर। और इसी तरह आप देखें कुछ सेक्टर पर्टिकुलरली इसमें कंसंट्रेशन ज़्यादा है। सो आइए परफॉर्मेंस की बात करते हैं। जैसे निफ्टी 50 इक्वल वेट और निफ्टी 50 फिफ्टी की बात करें, इसमें लॉन्ग टर्म में आप देखोगे 1999 से लेके आज तक जो रिटर्न है ये बहुत ही बेहतर रिटर्न दे रहा है निफ्टी से ज़्यादा। निफ्टी में 14.3% का है, जबकि इसमें 16.4% का रिटर्न देखने को मिला है। सो आइए डिटेल जानते हैं इस फंड के बारे में। ये कहने ये जो है फंड है, ये ओपन एंडेड स्कीम जो रेप्लिकेट करने वाला है निफ्टी 50 इक्वल वेट इंडेक्स को। ये बेसिकली जो है एसबीआई का ये फंड लेके आया है, ये इंडेक्स फंड जो कि बहुत ही कम एक्सपेंस रेशियो इसके अंदर लगता है। So why Nifty fifty equal weight index fund? Majorly अगर देखें इक्वल एक्सपोजर रहता है, जैसे टॉप टॉप फिफ्टी कंपनीज होते हैं उसमें इक्वल एक्सपोजर रहता है जो कि लगभग दो परसेंट का रहता है। इक्वल एक्सपोजर रहने की वजह से जो है लो कंसंट्रेशन रहता है सेक्टर के अंदर, साथ ही साथ स्टॉक के अंदर लो कंसंट्रेशन रहता है। और इसमें जो बेनिफिट है इक्वल बेनिफिट मिलने वाला है सारे स्टॉक के अंदर, क्योंकि इसमें इक्वली एक्सपोजर रहता है। सो, और इसमें क्वार्टरली रीबैलेंस भी किया जाता है। सो, इस nfo की अगर फंड की डिटेल की बात करें, ओपन एंडेड स्कीम है जो रेप्लिकेट करने वाला है निफ्टी फिफ्टी इक्वल वेट इंडेक्स को। और ये जो है इन्वेस्ट करने ऑब्जेक्टिव रहेगा ये फंड का, जो रिटर्न है वो करस्पॉन्ड करने वाला है जो टोटल रिटर्न इंडेक्स रहेगा उसको करने वाला है। सो, इसमें रेगुलर डायरेक्ट दोनों रहेगा और ग्रोथ एंड आईडीसी डबल दोनों ऑप्शन रहेगा। मिनिमम इन्वेस्टमेंट पाँच हज़ार रुपये। और इसमें जो है बिराल चौलबे जो है इसका फंड मैनेजर है। Nifty fifty equal weight T R I index इसका बेंचमार्क रहने वाला है। ज़्यादा एग्जिट लोड का सवाल है, इसमें अगर पंद्रह दिन से पहले आप अगर एग्जिट या स्विच करते हैं तो आपको पॉइंट टू फाइव परसेंट का एग्जिट लोड लगने वाला है। तो ये डिटेल था video Nifty S B I Nifty fifty equal weight index fund के बारे में। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक शेयर करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.